तो दोस्तों चाइना अगर दुनिया में किन चीजों में माहिर है तो उसमें एक तो है कॉपी करना, जबकि दूसरा है प्रोपागेंडा करके नैरेटिव बनाना। और दोस्तों चाइना के द्वारा बीते कुछ सालों में कॉपी किया हुआ ऐसे टेक्नोलॉजी को लेके इस तरीके से प्रोपागेंडा किया गया कि इसे देखते हुए लोगों को ये लगने लगा कि ओरिजिनल टेक्नोलॉजी के मुकाबले में चाइना के कॉपी किया हुआ टेक्नोलॉजी ज्यादा बेहतर है। और दोस्तों चाइनीज मीडिया इन नैरेटिवों को ऐसे आगे बढ़ाता है कि उसमें खाली पॉजिटिव पहलू को ही दिखाया जाता है और उसका नेगेटिव पहलू हमेशा छुपा दिया जाता है। इवन अगर दोस्तों ऐसे टेक्नोलॉजी का फेलियर होता है तब भी चाइनीज मीडिया की तरफ से उसे एक तरीके से ढक दिया जाता है और दुनिया को पता लगने नहीं दिया जाता है। पर अब धीरे धीरे करके चाइना के ऐसे टेक्नोलॉजी के फेलियर दुनिया के सामने खुल के आगे आ रहा है और दुनिया को एक एक करके पता चल रहा है कि चाइना जिन टेक्नोलॉजियों को बनाने का दावा करता है और जिसे लेके प्रोपागेंडा करता है वो असल में खोखला है और उसमें कोई दम नहीं। दोस्तों ऐसे ही चाइना का एक फेलियर के बारे में हाल ही में ही दुनिया को पता चला, जो एक तरीके से चाइना के टेक्नोलॉजी के पोल खोल के रख दिया। और दोस्तों ये घटना है चाइना के अंदर bullet train का हादसा। दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि चाइना दावा करता है कि दुनिया में सबसे अधिक हाई स्पीड ट्रेन का नेटवर्क चाइना में है और चाइना सबसे अधिक हाई स्पीड ट्रेनों को भी ऑपरेट करता है। पर दोस्तों रविवार के दिन एक ऐसा घटना घटा जो एक तरीके से चाइना के इन सभी दावों का पोल खोल के रख दिया और साल दो हज़ार ग्यारह में घटे और एक ऐसे ही हादसे का भी खुलासा कर दिया। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से चाइना के बुलेट ट्रेन के डिजाइन फ्लॉज अब खुल के दुनिया के सामने आ रहा है और कैसे अब पूरा दुनिया को धीरे धीरे करके पता चल रहा है कि चाइना के द्वारा जो दिखाया जाता है उसके पीछे असल में एक भयंकर सच्चाई रहता है जो चाइना पूरा दुनिया से दशकों से छुपा रहा है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों जहां पे चाइना के द्वारा दावा किया जाता है कि दुनिया में सबसे अधिक हाई स्पीड train china में है, तो वहीं पे चाइना का ये भी प्रोपेगेंडा है कि ये हाई स्पीड ट्रेन सेफ और रिलायबल है। पर दोस्तों चाइना के ये प्रोपेगेंडा तब ध्वस्त हो गया जब रविवार के दिन चाइना के ही एक मीडिया हाउस के द्वारा एक रिपोर्ट जारी करते हुए बताया गया कि कैसे चाइना के एक high speed train D two eight zero nine हादसे का शिकार हुआ और हादसे के कारण ट्रेन के driver जहां पे मारे गए तो वहीं पे आठ अन्य बुरी तरीके से घायल हो गए। असल में ये हादसा दक्षिणी चाइना में Guizhou प्रोविंस के रोंगजोंग शहर के नजदीक हुआ और बताया जाता है कि घटना असल में लोकल टाइम के मुताबिक सुबह दस बज के तीस मिनट के आसपास का है। दोस्तों रिपोर्ट के मुताबिक ये ट्रेन असल में C R H two A Harmony high speed bullet train था और ट्रेन में कुल मिला के टोटल आठ डिब्बे थे जिनमें छह सौ तेरह पैसेंजरों के कैपेसिटी था। रिपोर्ट में ये नहीं बताया गया कि उस दरमियान जब हादसा हुआ तब ट्रेन में कितने पैसेंजर थे, पर ग्लोबल टाइम्स के रिपोर्ट के मुताबिक ये ट्रेन सुबह नौ बजे Guiyang नॉर्थ स्टेशन से रवाना हुआ था और ट्रेन को दोपहर को दो बज के चौंतीस मिनट पे Guangzhou साउथ स्टेशन तक पहुंचना था। पर दोस्तों हादसे का कारण सुन के आप लोगों को हैरानी होगा और बताया जा रहा है कि ये हादसा असल में पटरी के ऊपर कीचड़ धंसने के कारण हुआ, जिससे ट्रेन के दो डब्बे पटरी से पलट गया और हादसे में ट्रेन के driver का मौत हो गया। दोस्तों हादसा तो कोई भी हो लेकिन ये दुखद होता है, लेकिन इसके पीछे एक बड़ा कारण है चाइना के लापरवाही या फिर कहे तो कॉपी करके टेक्नोलॉजियों को बनाना। चाइनीज अधिकारियों की तरफ से बताया जा रहा है कि हादसे से पहले ट्रेन के driver को ये महसूस हुआ कि जो ट्रेन का ट्रैक है ये हिल रहा है और एक अजब तरीके का बिहेव कर रहा है, जिस वजह से ट्रेन टर्नल से बाहर निकलने के तुरंत बाद ही driver के द्वारा इमरजेंसी ब्रेक लगाया गया। और चाइना के अधिकारियों का ये भी कहना है कि ब्रेक लगाने के पांच सेकंड के अंदर ट्रेन रुक गया और इस पांच सेकंड के दरमियान ट्रेन करीबन नौ सौ मीटर तक स्लाइड हुआ। हालांकि दोस्तों अगर ट्रेन के डब्बे टर्नल के साथ पैरेलली आगे ना चल रहा होता तो ये पलट सकता था और ये हादसा और भी बड़ा हो सकता था। रिपोर्ट के मुताबिक चाइना के जो ट्रेन हादसे का शिकार बना उसे दो सौ से तीन सौ पचास किलोमीटर पर आवर के रफ्तार में ट्रैवल करने के लिए डिजाइन किया गया है। पर दोस्तों अगर ट्रेन के ट्रैक ही कीचड़ के वजह से ऊपर नीचे हो रहा है तो आप समझ सकते होंगे कि चाइना के अधिकारियों के द्वारा किस तरीके से हड़बड़ी में दुनिया में सबसे आगे पहुंचने के चाहत में कई सारे बड़े चीजों को नेग्लेक्ट किया गया। इवन दोस्तों ये घटना दो हज़ार ग्यारह के और एक घटना का भी खुलासा करता है, जहां पे ट्रेन के ऐसे ही एक सिमिलर हादसे के कारण करीबन चालीस लोग मारे गए थे। उस दरमियान चाइना के तरफ से भी स्वीकार किया गया था कि हादसे के कारण के पीछे असल में ट्रेन के डिजाइन फ्लॉज है, मतलब डिजाइन में ऐसे कुछ खामियां था जिसके कारण ये ट्रेन हादसे का शिकार बना। इवन दोस्तों इस घटना के बाद भी चाइना के मीडिया के द्वारा प्रोपेगेंडा को ही आगे बढ़ाया गया और इन सभी घटनाओं को एक तरीके से दबा दिया गया। पर चाइना के लोगों का कहना है कि चाइना के जो गवर्नमेंट है उसके तरफ से सेफ्टी से अधिक तरजीह प्रॉफिट के ऊपर दिया जाता है, जिस कारण इस तरीके का हादसा होता है। और दूसरी तरफ हादसे से चाइना का बदनामी ना हो और मार्केट में चाइना को नुकसान ना हो, इस कारण इस सभी तरीके के हादसे को चाइनीज मीडिया के द्वारा छुपा दिया जाता है और प्रोपेगेंडा को इस तरीके से आगे किया जाता है कि लोगों को ये लगने लगता है कि चाइना के टेक्नोलॉजी से बड़े तो कुछ भी नहीं है। दोस्तों चाइनीज मीडिया के द्वारा अपने हाई स्पीड ट्रेन नेटवर्क को लेकर जो प्रोपेगेंडा किया जाता है उनमें ये भी कहना है कि चाइना के अंदर करीबन सैंतीस हजार नौ सौ किलोमीटर लंबा हाई स्पीड ट्रेन नेटवर्क है, जिसमें मैक्सिमम साढ़े तीन सौ किलोमीटर स्पीड के रफ्तार वाले ट्रेन भी दौड़ सकता है। इवन दोस्तों विंटर ओलंपिक्स के दरमियान भी चाइना के द्वारा ऐसा ही एक प्रोपेगेंडा किया गया था, जहां पे दावा किया गया कि चाइना के ये हाई स्पीड ट्रेन नेटवर्क के ऊपर अब साढ़े तीन सौ किलोमीटर पर आवर के रफ्तार वाले ट्रेन भी दौड़ रहा है। वहीं पे दोस्तों ये जो हादसा है ये अब चाइना के इन दावों का पोल खाली नहीं खोल रहा है, बल्कि चाइना का जो दुनिया के जो सबसे बड़े हाई स्पीड ट्रेन के नेटवर्क है उसे भी एक तरीके से तोड़ के रख दिया। दोस्तों चाइना के द्वारा इस साल के ही शुरुआत में यह भी अनाउंस किया गया कि जो करीब करीब अड़तीस हजार किलोमीटर के लंबे हाई स्पीड ट्रेन नेटवर्क है उसे चाइना के द्वारा साल दो हजार पचास तक बढ़ा के पचास हजार किलोमीटर तक किया जाएगा। पर दोस्तों यहाँ पे बड़ा सवाल यह है कि खाली क्या संख्या में बड़ा होना या आकार में बड़ा होना ही सबसे बेहतर होता है या फिर टेक्नोलॉजी और सेफ्टी भी कोई मायने रखता है। बेसिकली अगर देखा जाए तो चाइना के सी सी पी और चाइनीज मीडिया के अंदर इवन कई हद तक चाइनीज नागरिकों के अंदर ये मनोभाव बन चुका है कि दुनिया में सबसे आगे जाने के लिए संख्यामूलक रूप में या फिर कहे तो आकार के रूप में बड़ा होना आवश्यक है। और चाइना ज्यादातर इसी चीज को फोकस में रखता है और प्रोपेगेंडा करता है कि चाइना दुनिया में सबसे बड़ा rail network, दुनिया के सबसे बड़ा नेवी रखता है। और दोस्तों ये सभी कुछ सेफ्टी को दरकिनार करते हुए केवल मात्र संख्या बल है। दोस्तों चाइना के नेवी के अगर दावे को देखा जाए तो चाइना अपने बेड़े के छोटे छोटे स्पीड बोट को भी जहाज के रूप में गिन के ये दर्शाता है कि चाइनीज नेवी में सबसे अधिक संख्या का जहाज है। हालांकि अगर aircraft carrier, destroyer, nuclear submarine जैसे मामले को कंपेयर किया जाए तो ना चाइना रशियन नेवी से आगे है और ना ही अमेरिकन नेवी से। वहीं पे rail network को अगर देखा जाए तो चाइना पटरियों को बिछा के दावा तो करता है कि ये दुनिया के सबसे बड़ा rail network रखता है, लेकिन पटरियों के नीचे किस तरीके का मिट्टी है या किस तरीके का जमीन है शायद ही ये चाइना के द्वारा जांच किया जाता हो। और अगर दोस्तों ऐसा होता तो चाइना के अंदर इस तरीके का हादसा ना होता और ना ही ट्रेन चलने पे पटरी समुद्रों के लहरों के जैसे हिचकोले खाने लगता। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों में से कई सारे ऐसे भी होंगे जिनको ये लगता है कि ट्रेन के हादसे तो लगभग दुनिया के सभी देशों में होता है जहाँ पे ट्रेन चलता है, इवन ये भारत में भी होता है। पर दोस्तों इनमें से कोई भी देश इस तरीके के हादसे को ना छुपाता है और ना ही हादसे को छुपाने के बाद ये प्रोपेगेंडा करता है कि उनके देश के rail network दुनिया में सबसे एडवांस है और वहाँ पे हादसा होता ही नहीं है। दोस्तों चाइना के हादसे का इसीलिए यहाँ पे जिक्र हो रहा है क्योंकि बीते लगभग दस सालों से चाइना के तरफ से इस तरीके से सेंसरशिप लगाया गया है कि चाइना के अंदर के ऐसे हादसे कभी बाहर प्रकाशित नहीं होता है। इवन दोस्तों इक्का दुक्का सोशल मीडिया में फोटो भी वायरल होता है जहाँ पे चाइना के ट्रेन पटरी से उतर जाना या पलट जाना या फिर कहे तो ब्रिज के ऊपर से नीचे गिर जाने तक दिखाया जाता है। लेकिन दोस्तों इन सभी चीजों को चाइना के द्वारा फिर से सेंसर करते हुए छुपा दिया जाता है और चाइनीज मीडिया में प्रोपेगेंडा करते हुए बताया जाता है कि ये चाइना का है नहीं या फिर ऐसा कुछ हुआ नहीं, ये वेस्टर्न मीडिया के प्रोपेगेंडा है। वहीं पे दोस्तों चाइना का मीडिया का और एक बड़ा प्रोपेगेंडा ये भी है जिस कारण ये अब निशानों में आ रहा है और वो है कॉपी किए हुए टेक्नोलॉजी को ओरिजिनल टेक्नोलॉजी से बेहतर दर्शाना। आप सबको पता ही होगा कि चाइना अगर किसी एक चीज में सबसे बड़ा महारत हासिल किया है तो वो है कॉपी करना, और लगभग चाइना के अंदर पेन से लेके एरोप्लेन तक सब कुछ वेस्टर्न देश या फिर कहे तो रशिया के टेक्नोलॉजी का ही कॉपी है। और दोस्तों चाइना कॉपी करके अब इन सभी टेक्नोलॉजी को वेस्टर्न देशों के टेक्नोलॉजी से बेहतर बताने में लगा हुआ है और इसमें चाइना अपना दूसरा बड़े महारत का इस्तेमाल कर रहा है और वो है प्रोपेगेंडा। और दोस्तों अगर इस तरीके के प्रोपेगेंडा को आगे बढ़ाया जाता है तो ऑब्वियसली सवाल उठने वाला है। और दूसरी तरफ खाली ये हाल फिलहाल के एक हादसे नहीं बल्कि चाइना के ऐसे कई सारे टेक्नोलॉजियों का पोल हाल फिलहाल में खुल चुका है, चाहे वो चाइना के द्वारा डेवलप किया हुआ फाइटर एयरक्राफ्ट हो, जहाज हो, सबमरीन हो या फिर अनमैन एरियल व्हीकल हो। और अब चाइना के bullet train के प्रोपेगेंडा ध्वस्त होने के बाद दुनिया को यह भी धीरे धीरे पता चल रहा है कि चाइना के अंदर ट्रेन का सफर करना भी अब सेफ नहीं है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।